आप लोग बहुत बेसबरी से एक काउंसिलिंग में फर्स्ट राउंड के लिए च्वैस्ट फिलिंग का वेट कर रहे होंगे या करने की कोशिस कर रहे होंगे यदि हो रहा होगा तो लेकिन आप लोग अब जब रूख जाएं क्योंकि निउस कुछ ऐसी आई है कि जो च्वै लेकर या दिन में बीडियो लेकर नहीं आसके ऑस पर टकिन आभी कहाने के निउस कन्फार्म हो चुकी है और यह है कि इंटिये ने क्लासekt का जो हो जाएगा और score change होने के बाद जितने भी ranking All India Merit List rank में ranking लिख लिए थी वो भी change होगी यहां पर एक बात बतला देना चाह रहे हैं कि जो answer की को revise किया गिया है उसमें देखना होगा कि कितने का answer उसने revise किया है उस ही के हिसाब से आपके नंबर पर असर पड़ेगा इसके पहले भी जब answer की दिया गया था score का डाया तो नहीं से मेरी बाक्षित हुई थी उन्होंने कहा था कि जितना number हमने जोर आया जितना आना चाहिए था final answer की के हिसाब से या उसके पहले जो answer की दिया गया था उसकी साब से number मिले नहीं कुछ ने तो यहां तक कह दिया बहुत कम ने लेकिन यहां तक कहा कि उनके candidate को number ज्यादा आ गया दो चार पांच छे number ज्यादा आ गया तो यह हो सकता है कि यह complaint पहुंचा होगा तो उन्होंने साथ कुछ manually check किया तो उनको लगा कि कुछ error है इस score काडमिया जो score दिया गया है उसमें कुछ error है तो उसको उन्होंने सही किया है और सही करने के बाद अभी revised answer की दिया गया है उसके बाद इस score को सही करेंगे और उसके बाद all India merit list revised होकर फिर से हम लोग के सामने आएगी और जब और इंडिया merit list ही revised हो जाएगी रैंकिंग साथ का change हो जाएगा तो अभी इस score जो choice feeling है उसको करने को essence नहीं बनता है क्योंकि उसी rank की अधार पर या number की अधार पर ही खासकर rank की अधार पर ही आपने choice बनाई होगी स्कूल्स की जब number ही आपके बच्चे का change हो जाएगा तो अभी से जो अपने choice बनाई है उस पर भी असर तो परेगा ही परेगा तो अभी के लिए क्या है कि NTA के आप जब वेबसाइट पर जाएंगे न तो वहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है पहले आता था था ना final score final answer की class 9 final answer की class 6 अब वहाँ पर revised answer की class 6 लिखा हुआ आ रहा है आप लोग उसको जाकर देख सकते हैं या उसको नहीं भी देखें तो ऐसा कोई tension है नहीं आप लोग को लिए main important होगा scorecard और जो revised all India merit list आईगी वो ठीक है आप उसको देखकर न तब जाकर आगे के काम में आप आगे बढ़ेंगे जिन लोगों को पिछले साल का experience होगा और लोगों को पता होगा कि last year भी NTA ने ऐसा ही किया था लेकिन उस समय उसने answer की को तब revise कर दिया था जब कितने सैनिक स्कूल का medical test भी हो चुका था और उतने आगे step बढ़ने के बाद उसने सारी कहानी फिर से लिख दी गनीमत है कि इस पर उसने थोड़ा जल्दी कर दिया है तो आप लोग अभी के लिए यही न्यूज है कि आप लोग NTA के website पर ध्यान रखें अपना scorecard time to time चेक करते रहे क्योंकि हमने कुछ बच्चे का चेक किया है तो अभी तक उसमें changes नहीं है तो साथ उसको update नहीं किया ह है भी तो score भी change होगा और merit list में ranking जो है वो भी सारे बच्चों की change हो जाएगी अभी आप लोग इस पर ध्यान रखें अभी पहले फिर कहानी जो है न फिर दुबारा लिखी जा रही है जैसे initial stage में थे उसी पर पहुंच गया है हम लोग अभी आप लोग उसको देखिए और उसको देखिने के बाद जब आपके पास final merit list आ जाए और या बच्चों का number आ जाए तब जाकर आ फिर choice ceiling के बारे में सुचिएगा अभी तक के लिए यही news है यदि आगे कुछ news आती है तो उसके बारे में भी जल्दी ही हम आप लोगों को बतलाएंगे